दोस्तों, स्वागत है आप सभी का S.K.EXCELLENCE TUTORIAL में। तो दोस्तों, आप लोगों को बता दें कि जो भी स्टूडेंट अपने परीक्षा परिणाम से इस साल के रिजल्ट से संतुष्ट नहीं है और पुनः परीक्षा देना चाहते हैं तो वे लोग जो है अपने परीक्षा की तैयारी कर लें और 18 सितंबर से जो है उनका एग्ज़ाम होने वाला है। और आप देख सकते हैं स्क्रीन पे कि जो उनका परीक्षा का टाइम टेबल भी निकल चुका है। माध्यमिक शिक्षा उत्तर प्रदेश प्रयागराज 2021 हाई स्कूल तथा इंटरमीडिएट की परीक्षा का कार्यक्रम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि 18 सितंबर शनिवार को जो है हाई स्कूल का जो हिंदी प्रारंभिक है और इंटरमीडिएट का हिंदी सामान्य है। तो यहाँ पे आप लोग सब कुछ देख सकते हैं कि जो है टाइम टेबल निकल चुका है और जो है टाइम टेबल आपका जो है तैयार भी हो चुका है। फिर 20 सितंबर को जो है आपका जो है दिया हुआ है, सोमवार को जो है संगीत गायन है और ये जो है पाली अरबी फारसी है जिसका जो सब्जेक्ट है यहाँ पे आप लोग देखते जाइए, ठीक है। मंगलवार इक्कीस सितंबर को आप लोग देख सकते हैं कि आठ माने आप लोगों का परीक्षा जो है आठ बजे से शुरू होगा और दस पंद्रह तक जो है ख़त्म हो जाएगा। तो गृह विज्ञान है बालिकाओं के लिए हाई स्कूल में और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो इंटरमीडिएट में क्या-क्या है और हाई स्कूल में क्या-क्या है, ठीक है। इसके अलावा आप लोग देख सकते हैं कि बुधवार को क्या है, तो बुधवार को देख सकते हैं कि चित्रकला है, रंजन है, सैन्य विज्ञान है, ये जो भी है, ठीक है। इसके बाद से आप लोग देख सकते हैं तेईस तारीख में क्या है, संस्कृत है, संगीत वादन है, चौबीस में अंग्रेजी है। इसके अलावा इसमें आप लोग देख ही रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है पच्चीस तारीख में जो है वाणिज्य है, सिलाई है, सत्ताईस में सामाजिक विज्ञान है, अट्ठाईस में जो है आपका कृषि है और मानव विज्ञान है। फिर उनतीस तारीख जो है खाली है। फिर B F O B F A को तीस तारीख को विज्ञान है। फिर जो है आपका जो है नेपाली वगैरह है। फिर गणित है आपका चार अक्टूबर को, ठीक है, चार अक्टूबर को गणित है। मंगलवार पाँच अक्टूबर को जो है खाली है। फिर बुधवार को जो है खाली है। फिर जो है आपका जो है समाप्त हो गया नागरिक शास्त्र है। तो इस प्रकार से आप लोग जो है एक बार से पुनः जो है परीक्षा भाई अठारह सितंबर को आपका जो है हिंदी है, नोट कर लीजिए, अठारह सितंबर को हिंदी है, अठारह सितंबर को हिंदी है। उसके बाद से बीस सितंबर को पाली अरबी फारसी है, ये आपको जो है नहीं देना है। इसके बाद से इक्कीस सितंबर को जो गृह विज्ञान पढ़ते हैं, गृह विज्ञान है बालिकाओं के लिए। और इसके अलावा जो है बाईस तारीख को चित्रकला है, इसको भी नोट कर लीजिए, बाईस तारीख को चित्रकला। बृहस्पतिवार को संस्कृत है, संगीत वादन है। चौबीस सितंबर को अंग्रेजी है आपका, चौबीस सितंबर को अंग्रेजी है। पच्चीस सितंबर को वाणिज्य है, सिलाई है।
और सत्ताईस को सामाजिक विज्ञान है, सोशल साइंस है, ठीक है। उसके बाद से हाई स्कूल का हम बता रहे हैं। और 28 सितंबर को कृषि विज्ञान है, 29 को जो है खाली है और 30 को जो है आपका विज्ञान है, ठीक है, 30 को विज्ञान है। और इसके बाद से आपका 4 अक्टूबर को गणित है और 5 अक्टूबर को, लगभग 4 अक्टूबर को आप लोगों का परीक्षा ख़त्म हो जाएगा। दिव्यकांत शुक्ला सचिव हैं, माध्यमिक शिक्षा उत्तर प्रदेश प्रयागराज, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आप लोग को टाइम टेबल भी दिखा दिया गया। तो अब आप लोग जो है मतलब टेंशन फ्री हो जाइए और परीक्षा देने के लिए जो है तैयारी कर लीजिए, पुनः परीक्षा देना चाहते हैं तो। और अभी तक आवेदन नहीं किए हैं तो स्कूल के प्रधानाचार्य से मिलिए और उनसे जो है आवेदन करा लीजिए। तो फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। पढ़ते रहिए, मस्त रहिए और कुछ ना कुछ नया करने को सोचते रहिए। फिर मिलते हैं दोस्तों, जय हिंद।